Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sharjah CBFS t10 match की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Alubond Tigers versus Prime Height Transport के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रांड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर्स हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी। इसके साथ साथ कल से ई सी एल टी टेन शुरू हो रहा है, वो पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी। इसके साथ साथ बंगाल वुमन टी ट्वेंटी जो चल रहा है ना, वो भी कवर की जाएगी। और जो भी अच्छी मैचेस है जहाँ पर आपकी विनिंग अच्छी हो सके, वो सारी मैचेस वीडियो के थ्रू प्लस ऑफिशियल एना-, एनालिसिस के साथ यहाँ से कवर किया जाएगा। तो इसके लिए बोलता हूँ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल ना भूलिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो आप वहाँ से जुड़ सकते हो। बाकी इस मैच की बात करें तो ये मैच रात को 9 बजे शारजा क्रिकेट स्टेडियम में शुरू होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैटिंग फ्रेंडली पिच रहने वाला है, शॉर्ट बाउंड्रीज है, प्लस यहाँ से बैट पे बॉल अच्छे से आ रहे हैं तो एक अच्छा स्कोर देखने को मिल सकता है। लेकिन, अ, अभी तक इस, अ, अ, मैदान पे 26 मैचेस हो गई है इस टूर्नामेंट की बात करो तो। इससे पहले शारजा टी ट्वेंटी भी चल रहा था, तो यहाँ से बहुत सारी मैचेस हो गए, तो कभी-कभी पिच स्लो भी हो जाता है, तो यहाँ से, अ, दिक्कतें भी हो सकती है। लेकिन जो भी टीम यहाँ से टॉस जीतेगी पहले I think शायद आपको चेजिंग करती हुई पसंद, अ, कर सकती है, क्योंकि, अ, 26 मैचेस खेले गए ज-, जिसमें ज़्यादातर रिकॉर्ड तो ठीक, ठीक ठाक है, लेकिन, अ, 14 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। पहले बैटिंग करते हुए बारह, बारह बार टीम ने जीती है मैच। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें तो 110 से 120 के आसपास स्कोर बनता हुआ आपको आराम से दिख सकता है। बात करें यहाँ से अलूबॉन टाइगर की, तो 4 मैचेस खेली जहाँ पर 3 मैच वो जीत के आ रही है, 1 मैच वो हार के आ रही है। सागर कल्याण जो कि ओपनिंग करवा रहे हैं और बैटिंग से एक बार 70 रन का स्कोर भी किया और साथ में कभी-कभी ओवर्स भी कर लेते हैं। एक बार ओवर्स किए, 5 गेंदों की ओवर की थी, हालांकि उनको विकेट्स नहीं मिला था, लेकिन ओवर्स भी करवा सकते हैं। बाकी उनकी रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो, 4 मैचेस के अंदर 70 की एवरेज से रन किए ऑलरेडी अभी तक। तो, अ, अच्छी मैच, अच्छी पिक है यहाँ से सागर कल्याण, और इनको एज ए प्लेयर हमें लेके जाना है। इवन कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप भी आप देख सकते हो, कभी भी अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं। अंश टंडन पहली 3 मैचेस के अंदर काफ़ी नीचे खेले थे, लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो ओपनिंग किए थे, अ, <clears throat> क्योंकि वहाँ से खाली खेले नहीं थे, तो यहाँ से अंश टंडन ने ओपनिंग किया था और 40 रन की पारी खेली थी। तो इनके बारे में भी पहले मैंने बताया हुआ कि अगर ऊपर से खेलते हैं, अगर थोड़ा सा इनको खेलने का अच्छा मौका मिल गया तो आपको अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं। इवन अगली मैचेस में भी अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन अगर ऊपर खेले तो, नीचे खेलते हैं तो फिर, अ, चांस अगर ज़्यादा नहीं मिला तो फिर कुछ बोलते नहीं है, लेकिन आपको ऊपर खेलते हुए नजर आ गए वन डाउन या फिर, अ, टॉप ऑर्डर में यानी कि, अ, ओपनिंग करते हुए नजर आ गए तो आपको अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ सकते हैं यहाँ से।
बात करें यहाँ से सलमान शाहिदी की तो सत्रह रन किए थे पहली मैच के अंदर, दूसरी मैच के अंदर बैटिंग करने का मौका नहीं मिला। लास्ट मैच की बात करूँ तो वन डाउन भेजा था टीम ने, लेकिन ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए थे। और इतने रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो, छः मैच के अंदर 106 रन है, तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई है। हालांकि अभी तक तीन मैचेस खेले, उसमें एक भी ओवर्स नहीं की है, तो ओके ओके पिक रहेंगे। स्मॉल लीग में ज़्यादा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है, ग्रैंड लीग में ज़्यादा रिस्क खेलो तभी उनको लेके जा सकते हो, क्योंकि उनका लेने का सिर्फ एक ही मकसद है, क्योंकि यार वन डाउन बैटिंग किया था, अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाएगा, थोड़े बहुत रन मार जाएगा तो यहाँ से अच्छा खासा कुछ कर सकता है, वही मेन पॉइंट है। बाकी इतना कुछ खास नहीं रिकॉर्ड्स में और परफॉर्मेंस में भी इतना कुछ खास नहीं है। यहाँ से बात करो खालिद इब्राहिम की, तो हर एक मैच में लगभग आपको ओवर्स करता हुआ नजर आएगा। एक मैच के अंदर तीन विकेट्स भी उन्होंने निकाली है। बाकी बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं, छब्बीस रन किया, पंद्रह किया, चौदह किया है। तो एज ए प्लेयर लेके जाना पड़ेगा यहाँ से खालिद इब्राहिम को। आपको I think शायद बॉलिंग सेक्शन में दिख जाएंगे और एज ए प्लेयर हमारे लिए अच्छी पिक हो सकती है। आपको ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आएंगे तो यहाँ से विकेट लेने का चांसेस भी रहता है। यहाँ से अहमद अब्दुल्ला की बात करें तो ये इतने कुछ खास नहीं रहेंगे। As a player small league में थोड़े से रिस्की रहेंगे, ग्रैंड लीग में लेना चाहो तो लेके जा सकते हो अगर रिस्की खेलते हो तो। बाकी हर्षित कौशिक की बात करो तो लास्ट मैच में उनको बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला था। बाकी हर एक मैच में लगभग आपको पूरी ओवर्स करवाते हुए नजर आएंगे। I think शायद टीम ने उनके लिए डेथ ओवर्स में गेंदबाजी बचा के रखी थी, लेकिन गेंदबाजी डेथ ओवर्स में करने का मौका आया नहीं और वहाँ से आपको हर्षित कौशिक के खाते में एक भी ओवर्स नहीं दिखी। बाकी हर एक मैच में आपको पूरी ओवर्स करवाते हुए नजर आएंगे, प्लस साथ में विकेट लेते हुए भी नजर आ सकते हैं। अभी तक तीन विकेट निकाल चुके हैं ऑलरेडी। बाकी मुदस्सर की बात करो तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। एज ए प्लेयर लेके जाना पड़ेगा, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप देना चाहो थोड़ा सा रिस्की रहेंगे, लेकिन दे, दे सकते हो, कभी भी आपको एक दो विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। इनके बारे में मैं पहली मैच से ही बोल रहा हूँ और पिछली दोनों ही मैच से दो दो विकेट निकाल रहे हैं, तो अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से मुदस्सर। बाकी नासिर अजीज ओके ओके पिक रहेंगे, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर सिर्फ एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की थी। ऐसे रेगुलर बेसिस पर ओवर्स पूरे करवाने चाहिए थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर भी उनके विभाग में सिर्फ एक ही ओवर I थी, तो जहाँ पर एक विकेट निकाला था और पहली मैच में भी एक विकेट निकाला था, तो एज ए प्लेयर लेके जा सकते हो। बाकी <clears throat> एम समीर की बात करूँ तो पूरी ओवर्स करवा रहे हैं तीनों ही मैचेस के अंदर, लेकिन अभी तक उनको विकेट्स नहीं मिले। इनको क्या कर सकते हो ना, इनको आप डिफरेंशियल चॉइस पर पिक कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर जनता इनको लेके नहीं आएगी। लेकिन आप देख सकते हो ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, कभी भी अगर एक दो विकेट निकाल लेता है तो यहाँ पर आपको विनिंग के सीधे चांसेस हो सकते हैं यहाँ से एम समीर पर। तो यहाँ से एम समीर पर आप रिस्क ले सकते हो। ग्यारह मैचेस के अंदर तेरह विकेट्स है, तो रिकॉर्ड्स तो काफ़ी अच्छे हैं और कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो यहाँ से एम समीर एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। बाकी शरीफ असदुल्ला की बात करूँ तो ओके ओके पिक रहेंगे, अभी तक विकेट्स नहीं मिला, लेकिन ये बंदा भी पूरी ओवर्स करवा रहा है, तो इनके इनके ऊपर भी ज़्यादा जनता की नज़र नहीं होगी। लेकिन दोनों ही प्लेयर जो है वो यहाँ से आपके लिए रिस्की होने वाले हैं। यहाँ से अगर खेल जाते, अगर एक दो एक आधी विकेट निकाल लेता तो यहाँ से सीधी विनिंग भी आपकी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादातर आपको रिस्की प्लेयर लगेंगे ये एम समीर और यहाँ से शरीफ असदुल्ला। बाकी जोहेब जुहेब की बात करो तो लास्ट मैच खेले थे, ऐसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो, नवासी मैचेस के अंदर एक सौ ग्यारह विकेट्स है, तेरह की एवरेज से तीन सौ पच्चीस रन भी किए हुए हैं। लेकिन फिर भी यार लास्ट मैच खेले थे तो वहां पर उनको परफॉर्मेंस करने का बिल्कुल मौका ही नहीं मिला था, तो ये थोड़ा सा यहाँ से आश्चर्य करने वाली बात थी, यहाँ से थोड़ा सा शॉकिंग बात थी कि भाई इतने अच्छे बॉलर्स को आप ओवर्स नहीं दे रहे। तो आपको कभी भी अच्छी ओवर्स करते हुए और अगर ओवर्स करवाएंगे तो आपको विकेट लेते हुए हंड्रेड परसेंट श्योर आपको दिखाई दे सकते हैं। हो सकता है अगली मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी करवा रहे तो यहाँ से जोहेद जाहिर जुहेब को भी लेके जा सकते हो। अगर आज खेलते हुए नजर आए तो एक बार फिर से मैं इनके ऊपर रिस्क ले, लेना चाहूँगा और इनको लेके जा सकता हूँ। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात करूँ तो यहाँ से मुदस्सर और मोहम्मद समीर दोनों आपको स्टार्टिंग ओवर्स में दिखेंगे। और डेथ ओवर्स की बात करूँ तो मुदस्सर आपको डेथ ओवर्स में भी दिखेंगे, प्लस खालिद इब्राहिम आपको डेथ ओवर्स में दिखेंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि मुदस्सर जो है हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, क्योंकि यार स्टार्टिंग में भी ओवर्स करेगा बंदा और डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी करेगा। तो यहाँ से बोला था मैंने कि खालिद शाह लास्ट मैच नहीं खेले थे, तो I think अगर अगली मैच खेलेंगे तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो चालीस और सड़तीस दो मैचों में कर दिए ऑलरेडी, तो अच्छी पिक है और, और हमें लेके जाना है। बाकी रंजीत मनी इतने कुछ खास नहीं रहेंगे। सेराज पिया बॉलर्स अच्छे हैं, लेकिन एक एक ओवर्स की गेंदबाजी की एक मैच के अंदर जहाँ पर विकेट नहीं मिले। बाकी मलिक एहसान की बात करूँ तो उन्होंने भी एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट मिला था, इसके बाद उनको खेलने का मौका नहीं मिला। बाकी यहाँ से गुल जमन और नीलांश केशवानी, तो इनको अभी तक खेलने का मौका मिला नहीं है और इनको जब भी खेलने का मौका मिलेगा इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो इसके लिए बोलता हूँ आपको टेलीग्राम से जुड़ना अनिवार्य है, टेलीग्राम से जुड़ जाएगा क्योंकि फाइनल अपडेट आपको मिलती रहे और मेरी स्मॉल लीग की टीम भी आपको मिलती रहे। तो बात करें यहाँ से टीम पी एच टी की, तो चार मैच खेली है, दो मैच वो जीत के आ रही है, दो मैच वो हार के आ रही है। वकास अहमद लास्ट दो मैच से टीम से टीम के साथ जुड़े हुए, पहली मैच के अंदर चौबीस रन की पारी खेली, दूसरी मैच के अंदर अठारह रन की पारी खेली। इस प्लेयर की बात करूँ ना तो इस प्लेयर के ऊपर ज़्यादा जनता की नज़र नहीं है। आप सिलेक्शन देख सकते हो, लास्ट में हम जब टीम बनाएंगे तब आप देख सकते हो कि उनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन ये बंदा आपको अच्छे खासे यहाँ से पॉइंट जनरेट करके दे सकता है क्योंकि यार ओपनिंग करवा रहे हैं और दोनों ही मैच में डिसेंट स्कोर किया, अच्छा स्कोर किया है दोनों ही मैचेस के अंदर। तो यहाँ से अच्छी पिक है वकास अहमद एज ए प्लेयर हमें लेके जाना है। <clears throat> बात करें यहाँ से रफ़ीक जमन की, तो तीनों ही मैचेस के अंदर अभी तक तो सॉरी चार मैच खेले, चारों मैचेस के अंदर ओपनिंग की है। बैटिंग से अभी तक कोई भी खास परफॉर्मेंस दिया नहीं, लेकिन बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। इस टूर्नामेंट की बात करूँ तो तीन बार उन्होंने ओवर्स किए, एक एक ओवर्स की गेंदबाजी की है, तीनों ही मैचेस में उनको विकेट्स मिले। तो यहाँ से बैटिंग से कोई भी एक्सेप्टेशन नहीं है, लेकिन फिर भी ओपनिंग करवा रहे हैं तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन बॉलिंग से आपको हर एक मैच के अंदर विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। हालांकि एक मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं की थी, बाकी जब भी ओवर्स किए तब एक विकेट निकाल लेते हैं। तो अगर ओवर्स करवाते तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ से अमजद खान इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, पच्चीस रन किए, इकतीस रन किए, चौदह किए, आठ रन किए, तो अच्छी पिक है। यहाँ से अमजद खान को एज ए प्लेयर लेके जा सकते हो। बाकी अमजद कुल हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। तो अमजद कुल को तो सीधा हम यहाँ से कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप देने वाले, एज ए प्लेयर अच्छी पिक होने वाली है। साठ रन किए, तैंतीस किए, फोर्टी थ्री किए, तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इवन कभी कभी ओवर्स भी कर लेते हैं, हालांकि अभी तक सिर्फ दो गेंदों की ओवर्स किए, लेकिन ओवर्स कर सकते हैं। बाकी अतीकुर रहमान आपको विकेट के सेक्शन में दिख जाएंगे। सत्रह रन किए थे पहली मैच के अंदर, दूसरी दो मैचेस के बाद करो चार और तीन रन किए हुए हैं, तो ओके ओके पिक रहेंगी। एज ए प्लेयर थोड़े से रिस्की हो सकते हैं क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग करवाते रहते हैं।
लेकिन अगर विकेट कीपिंग करवाएंगे तो यहाँ से कैचिंग से स्टंपिंग से अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, तो यहाँ से अतीकुर रहमान पर थोड़ा सा रिस्की रहेंगे उनको लेना। बाकी मोहम्मदुल्लाह की बात करो तो एक मैच खेले जहाँ पर जीरो रन का स्कोर किया है और इसके बाद कोई भी परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला। बाकी इरफानुल्लाह हर एक मैच में पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, विकेट्स भी निकाल रहे हैं। हालांकि अभी तक एक भी मैच ऐसा नहीं गया जहाँ पर विकेट ना निकाली हो, तो यहाँ से इरफानुल्लाह अच्छी पिक है, एज अ प्लेयर लेके जाना पड़ेगा। बाकी फरीद गुलाम की बात करें तो तीन मैचेस खेले जहाँ पर ओवर्स तो किए लेकिन विकेट्स अभी तक नहीं मिले। हालांकि पिछली दोनों ही मैचेस के अंदर एक एक ओवर्स की गेंदबाजी की है, इससे पहले दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की थी। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं उनके, अड़तीस मैचेस के अंदर चालीस विकेट्स हैं टी ट्वेंटी के अंदर, तो अच्छी भी हो सकते हैं फरीद गुलाम। हर एक मैच में लगभग आपको पूरी ओवर्स करवाते हुए नजर आएंगे। हो सकता है एक आधी विकेट निकाल लेंगे तो यहाँ से अच्छी पिक हो सकती है फरीद गुलाम, लेकिन थोड़े से रिस्की रहेंगे तो ज़्यादा रिस्क ना लेना हो तो आप इनको लेके मत जाइएगा, आप किसी दूसरे प्लेयर के साथ जाइए। यहाँ से असमतुल्लाह को लेके जा सकते हो, वो दोनों ही मैचेस के अंदर ओवर निकाल के आया, सॉरी विकेट निकालता हुआ आया हुआ है और अच्छी पिक है। यहाँ से दोनों ही मैचेस के अंदर दो दो ओवर्स पूरी भी की है, तो यहाँ से फरीद गुलाम से बेहतर चॉइस है यहाँ से असमतुल्लाह एज अ प्लेयर। बाकी हजरत बिलाल की बात करें तो ये अच्छी पिक हो सकती है क्योंकि यार डेथ ओवर्स में बंदा गेंदबाजी करवा लेता है यहाँ से हजरत बिलाल, तो यहाँ से हजरत बिलाल को एज अ प्लेयर हमें लेके जाना है, अच्छी पिक हो सकती है क्योंकि ओवर्स भी पूरी करवाए प्लस डेथ में भी ओवर्स करवा रहा है, तो यहाँ से अच्छी पिक है हजरत बिलाल। बाकी मोहम्मद अरशद की बात करूँ तो यहाँ से पहली मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन पिछली दोनों ही मैच से विकेट लेता हुआ आ रहा है, तो ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे हैं, ग्यारह मैचेस के अंदर एक सौ इक्कीस रन है। तो बॉलिंग तो इतनी कुछ खास की नहीं थी अभी तक, लेकिन पिछली तीनों ही मैचेस के अंदर ओवर्स करवा रहे हैं, तो यहाँ से एज अ प्लेयर लेके जा सकते हो मोहम्मद अरशद को। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो इरफानुल्लाह और यहाँ से असमतुल्लाह दोनों आपको स्टार्टिंग ओवर्स में दिखेंगे, और डेथ ओवर्स की बात करें तो इरफानुल्लाह आपको डेथ ओवर्स में भी दिखेंगे, प्लस हजरत बिलाल आपको डेथ ओवर्स में दिखेंगे। तो यहाँ से इरफानुल्लाह एक अच्छी चॉइस है एज अ प्लेयर। इरफानुल्लाह को तो हम लोग ऐसे भी लेके जाने वाले हैं, तो यहाँ से इरफानुल्लाह अच्छी चॉइस होने वाली है हमारे लिए। बाकी बेंच की बात करें तो रहमान गुल एक मैच खेले जहाँ पर कोई भी परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला। बाकी सीरन खान हो गए, इनको खेलने का मौका नहीं मिला। अनवर गुल, यहाँ से अदनान ओ उल्ला, यहाँ से महबूब अली और यहाँ रियाज खालिक, तो ये सारे एक दो मैचेस खेले हुए प्लेयर्स हैं और इनको शायद हो सकता है एक बार वापस से मौका मिल सकता है। बाकी मोहम्मद आकिब और यहाँ से मोहम्मद नईम, तो इन दोनों प्लेयर को अभी तक खेलने का मौका मिला नहीं है और जैसे इनको खेलने का मौका मिलेगा इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो चलिए अभी देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहने वाली, कौन से प्लेयर को हम लोग लेके जाने वाले हैं और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में से तो अतीकुर रहमान को लेना पड़ रहा है, ऐसे लेने की इच्छा नहीं है लेकिन लेना पड़ रहा है क्योंकि पहली मैच इसके अंदर अच्छा रिकॉर्ड दिया लेकिन और कोई अच्छा ऑप्शन भी नहीं है। हाँ, खालिद शाह अगर खेलते हैं तो फिर इनको लेने का कोई मतलब नहीं है, अगर खालिद शाह खेलेंगे तो हम खालिद शाह के साथ जाएंगे और नहीं खेले तो यहाँ से अतीकुर रहमान के साथ जाएंगे। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से अमजद गुल है, यहाँ से अंश टंडन, एस कल्याण और यहाँ से डब्ल्यू अहमद को मैंने पिक किया हुआ है। देखो डब्ल्यू अहमद का सिलेक्शन आप देख सकते हो सिर्फ अठारह परसेंटेज है, लेकिन बंदा ओपनिंग करवा रहा है, कभी भी अच्छा स्कोर कर सकता है। आप अगर सेफ जाना चाहो तो यहाँ से ए खान को भी ले सकते हो, लेकिन मैं जाऊँगा यहाँ से डब्ल्यू अहमद के साथ। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो आर जमन जो कि ओपनिंग भी करवा रहे हैं, एक आधी ओवर्स भी करवा रहे हैं, पिछली सारी मैचेस के अंदर विकेट्स भी निकालते हुए आ रहे हैं, तो वो इनको लेके जाएंगे। और हजरत बिलाल जो कि डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी करवा रहे हैं तो उनको लेके जा रहे हैं। बाकी एफ गुलाम को लेना चाहो तो ले सकते हो, ओवर्स पिछली दो मैचेस से एक आधी ओवर्स ही करवा रहे हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जेट जो है वो अगर आज खेलते हैं तो एक बार वापस से मैं मौका दूंगा अपनी टीम में, एक खौफ रहेगी, एक एक्सेप्टेशन रहेगी उनसे कि दो ओवर्स करवाए, अगर ओवर्स नहीं करवाते तो थोड़ा रिस्की भी हो सकते हैं। आप अगर सेफ जाना चाहो तो यहाँ से हर्षित कौशिक को भी ले सकते हो, लेकिन हर्षित कौशिक ने भी लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की थी, तो ये भी आपको नोटिस करके चलना है। बाकी यहाँ से मुदस्सर अच्छी पिक है, यहाँ से इरफानुल्लाह और यहाँ से खालिद इब्राहिम को पिक किया हुआ है। तो इनमें से अगर दूसरा कोई भी प्लेयर आपको अपने अकॉर्डिंग लेना है तो सारे प्लेयर के स्टेट्स आपको प्रोवाइड किया कर दिए, तो उनमें से कोई कुछ भी चेंजेस करना हो तो कर सकते हो। बाकी मेरी टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। मैं कैप्टन यहाँ से अमजद गुल को लेने वाला हूँ और वाइस कैप्टनशिप मेरे आर जमन रहेंगे, जो कि काफ़ी रिस्की होने वाले हैं, वेरी रिस्की होने वाले हैं। आप अगर सेफ जाना चाहो तो यहाँ से एस कल्याण या फिर ये अंश टंडन को मौका दे सकते हो, ये दोनों ही आपके लिए सेफ चॉइस रहने वाले, या फिर यहाँ से मुदस्सर। ये तो ये ये कुछ प्लेयर बोले जहाँ जो आपकी से, आपके लिए सेफ पिक हो सकते हैं। तो कुछ इस तरह से टीम हो सकती है, लेकिन याद रहे ये मेरी डेमो टीम है। फाइनल लाइनअप के बाद आपको इसमें भी काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए सिंपली टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक मिल जाएगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यार फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी, मेरी स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी। और यहाँ पर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो यार पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।